Hello everyone, this is Monica and I welcome you to my channel MONIKA ACADEMY. आज मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ फर्स्ट फ्लाइट बुक से poem number 7 animals written by Walt Whitman. सबसे पहले मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी पोएम को और ये एक्सप्लेनेशन जो है वो लाइन बाय लाइन होने वाली है। इसके बाद हम डिस्कस करेंगे Poetic Devices एंड सबसे एंड में मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी पोएम के इंपॉर्टेंट Question आंसर्स। सो इससे पहले कि मैं वीडियो को आगे बढ़ाऊं, मैं आपको बता दूं कि जितना भी आपका टर्म 2 का सिलेबस है वो सभी चैप्टर्स मैं कवर करवा चुकी हूं, चाहे वो आपकी फर्स्ट फ्लाइट बुक हो या फिर फुटप्रिंट्स विदाउट फीट हो, दोनों ही बुक्स के सभी चैप्टर्स को मैं कवर करवा चुकी हूँ। आपको सिर्फ चेक करनी है चैनल की प्लेलिस्ट जिसका नाम है क्लास 10 टर्म 2 इंग्लिश। इसके अंदर आपको the hack driver, Bholi, the sermon at Benares, the making of a scientist सभी चैप्टर्स अवेलेबल है, आप वहां जाके इजीली पढ़ सकते हैं। इसके अलावा अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं या फिर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, then please do subscribe the channel and also hit the bell icon. तो चलिए शुरू करते हैं पोएम की एक्सप्लेनेशन को।
This is the poem number 7 Animals written by Walt Whitman. इस पोएम में पोइट हमें ये बता रहे हैं कि क्यों उन्हें एनिमल्स जो हैं वो ह्यूमन बीइंग से ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो पोएम में उन्होंने एनिमल्स की बहुत सारी क्वालिटीज़ को डिस्क्राइब किया है, साथ ही साथ ह्यूमन बीइंग्स और एनिमल्स की क्वालिटीज़ के बीच में उन्होंने कंपैरिजन किया है एंड then वो हमें बता रहे हैं कि क्यों वो ये कह रहे हैं कि एनिमल्स ह्यूमन बीइंग्स से ज़्यादा बेटर होते हैं। चलिए पोएम की एक्सप्लेनेशन को स्टार्ट करते हैं। I think I could turn and live with animals. They are so placid and self-contained. I stand and look at them long and long. सबसे पहले वर्ड मीनिंग देख लीजिए। प्लेसिड, काम, पीसफुल। प्लेसिड का मतलब होता है एकदम शांत। सेल्फ कंटेन्ड, कंटेनिंग और having everything that is needed within itself. मतलब आपके पास हर चीज़ का होना, एक तरह से आपके अंदर आत्मसंतुष्टि होना। यहाँ फर्स्ट लाइन में पोइट कह रहे हैं I think I could turn and live with animals. Poet कह रहे हैं कि वो एनिमल्स के साथ उनकी दुनिया में रहना चाहते हैं। अब पोइट ऐसा क्यों कह रहे हैं? क्योंकि उन्हें एनिमल्स की कुछ क्वालिटीज़ बहुत अच्छी लगती हैं। अब वो कौन सी क्वालिटीज़ हैं? They are so placid and self contained. वो कह रहे हैं कि एनिमल्स बहुत ज़्यादा प्लेसिड यानी कि शांत होते हैं एकदम, एंड प्लस वो सेल्फ कंटेन्ड होते हैं, उनके अंदर आत्मसंतुष्टि की भावना होती है, वो अपने आप में ही मस्त रहते हैं, उन्हें दूसरे की लाइफ से कुछ लेना देना नहीं होता। जैसे कि ह्यूमन बींग्स होते हैं, इंसानों का क्या होता है, उन्हें मटेरियल वर्ल्ड की कोई भी चीज़ अट्रैक्ट करती है अपनी तरफ और वो क्या करते हैं, उसको पाने के पीछे लग जाते हैं और कभी-कभी दूसरों की लाइफ में भी वो इंटरफेयर करते हैं। लेकिन एनिमल्स जो होते हैं उन्हें कभी भी किसी चीज़ का लालच नहीं होता, उन्हें मटेरियल वर्ल्ड की चीज़ें अपनी ओर अट्रैक्ट नहीं करती और ना ही उन्हें दूसरे की लाइफ से कोई लेना देना होता है। I stand and look at them long and long. Poet जो है वो अभी भी वहीं खड़े हैं और बहुत लंबे समय तक एनिमल्स को देखते रहते हैं और सोचते हैं कि एनिमल्स जो हैं वो कितने ज़्यादा शांत हैं और दूसरों के मामले में कभी भी इंटरफेयर नहीं करते, और अगर हम उनका कंपैरिजन ह्यूमन बीइंग से करें तो एनिमल्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा बेहतर हैं।
They do not sweat and whine about their condition. They do not lie awake in the dark and weep for their sins. They do not make me sick discussing their duty to God. Second stanza में पोइट सबसे पहले एनिमल्स के बारे में बात कर रहे हैं। फर्स्ट लाइन पर आप देखेंगे स्वेट लिखा है, उसका मतलब होता है बेचैन होना या फिर घबराना। एंड वाइन का क्या मतलब है? To complain about something, crying, किसी चीज़ के बारे में कंप्लेन करना या फिर रोना। सो फर्स्ट लाइन में पोइट कह रहे हैं they do not sweat and whine about their condition. जो एनिमल्स होते हैं वो कभी भी अपनी कंडीशन में, वो जिस भी हालत पे हो उस हालत से वो कभी घबराते नहीं हैं और ना ही उसके बारे में वो कभी किसी से कंप्लेन करते हैं या फिर रोते हैं। वहीं अगर हम ह्यूमन बींग्स की बात करें तो अगर उनकी लाइफ में थोड़ी सी भी प्रॉब्लम आ जाती है तो वो क्या करते हैं, पैनिक हो जाते हैं, बेचैन हो जाते हैं या फिर रोने लगते हैं। They do not lie awake in the dark and weep for their sins. Sins होता है आपके द्वारा किए गए गलत काम। तो पोइट कहते हैं कि अगर एनिमल्स ने कभी कोई गलत काम कर दिया है तो वो उसके लिए रात रात भर जागकर रोते नहीं हैं। और वहीं अगर हम ह्यूमन बींग्स की बात करें, अगर उनसे कोई गलत काम हो जाए तो वो पछतावे में क्या करते हैं, पूरी रात भर जागते रहते हैं और अपने किए गए गलत काम के लिए रोते रहते हैं। तो यहाँ ये सब चीज़ें बता के पोइट हमें एनिमल्स और ह्यूमन बींग्स के बीच में डिफरेंस बता रहे हैं। वो कह रहे हैं कि ह्यूमन बींग्स में बहुत सारी नेगेटिव क्वालिटीज़ हैं जो कि एनिमल्स में नहीं होती, इसलिए उन्हें एनिमल्स ज़्यादा पसंद है। They do not make me sick discussing their duty to God. आगे पॉइंट कहते हैं कि एनिमल्स उन्हें बहुत सच्चे लगते हैं क्योंकि वो कभी भी अगर गॉड के लिए अपनी ड्यूटी करते हैं, मतलब भगवान के नाम पे कोई काम करते हैं, तो वो दूसरों के पास जा जाकर नहीं बताते कि देखो मैंने ये काम किया है। वहीं अगर हम ह्यूमन बींग्स की बात करें तो अगर वो भगवान के नाम पे एक अच्छा काम कर देते हैं, धर्म के नाम पे कोई काम करते हैं, मंदिर में पैसा डोनेट कर देते हैं या फिर गरीबों को खाना या फिर कपड़ा बांट देते हैं, तो वो क्या करते हैं, इस चीज़ की बोस्टिंग करते हैं। वो लोगों को बताना चाहते हैं कि देखो मैंने धर्म के नाम पर ये काम किया है। यहाँ पर पोइट ने फिर से हमें अंतर बताया कि क्यों वो बार बार कह रहे हैं कि उन्हें एनिमल्स अच्छे लगते हैं ज़्यादा कंपैरेटिवली ह्यूमन बींग्स के, क्योंकि ह्यूमन बींग्स को आप देखें तो एक अच्छा काम करने पे भी उन्हें ये चाहिए कि लोग उनकी तारीफ़ें करें। उनकी हमेशा कोशिश रहती है कि उनकी पॉपुलैरिटी लोगों के बीच में कैसे भी कर कर बढ़ जाए, जबकि एनिमल्स की ऐसी कोई इच्छा नहीं होती। इसलिए पोइट बार बार कह रहे हैं कि उन्हें एनिमल्स ज़्यादा पसंद हैं। Not one is dissatisfied, not one is demented with the mania of owning things. Not one kneels to another, not to his kind that lived thousands of years ago. Not one is respectable or unhappy over the whole earth. Word meaning देख लीजिए सबसे पहले। Demented, behaving in crazy way, mad, किसी चीज़ को पाने के लिए पागलों की तरह बिहेव करना। Mania, a great enthusiasm for something, craze, किसी चीज़ को पाने के लिए पूरे जोश में लग जाना, एक तरह का पागलपन।
Kneels to go down by bending the knee, जैसा आपको पिक्चर में दिखाई दे रहा है, घुटनों के बल बैठ जाना। फर्स्ट लाइन देखेंगे आप, not one is dissatisfied, not one is demented with the mania of owning things. So poet सबसे पहले एनिमल्स के बारे में बात करते हुए कह रहे हैं कि पूरी अर्थ पे आपको कोई भी ऐसा एनिमल नहीं मिलेगा जो अपनी लाइफ से सेटिस्फाइड ना हो, कोई भी उनमें डिससेटिस्फाइड नहीं होता, असंतुष्ट नहीं होता। Not one is demented with the mania of owning things, और ना ही किसी एनिमल के अंदर ये क्रेज़ होता है कि उसे मटेरियल वर्ल्ड की कोई चीज़ चाहिए ही चाहिए। मतलब संसार की किसी भी वस्तु के पीछे वो पागलों की तरह कभी भी नहीं भागते। वहीं अगर अब हम ह्यूमन बींग्स के बारे में बात करें तो आपको कोई ऐसा ह्यूमन बींग नहीं मिलेगा, कोई ऐसा इंसान नहीं मिलेगा जो अपनी लाइफ में सेटिस्फाइड हो। वो हमेशा ही डिससेटिस्फाइड रहते हैं और उनके अंदर मेनिया मतलब पागलपन ऐसा है चीज़ों को पाने का कि उन्हें जब तक मटेरियल वर्ल्ड की चीज़ें नहीं मिलती तब तक वो पागलों की तरह उसके पीछे भागते रहते हैं। Not one kneels to another, not to his kind that lived thousands of years ago. So यहाँ पर अगर हम एनिमल्स के बारे में बात करें तो एनिमल्स कभी भी किसी के आगे घुटने नहीं टेकते। Not to his kind that lived thousands of years ago, और ना ही जो उनके पूर्वज हज़ारों साल पहले थे उनके आगे वो अब घुटने टेकते हैं। मतलब एनिमल्स को आप देखें तो उन्हें तो अपने फैमिली मेम्बर्स का ही नहीं पता, उन्हें नहीं पता उनके पेरेंट्स कौन है, कौन उनका ब्रदर है, कौन उनका सिस्टर है, तो घुटने टेकने वाली बात उनके लिए है ही नहीं। ये काम ह्यूमन बींग्स करते हैं। हम लोग एक दूसरे के आगे घुटने टेक देते हैं, हार मान लेते हैं, या फिर जो हमारे पूर्वज होते हैं उनकी फ़ोटोज़ के आगे हम बैठ जाते हैं, हाथ जोड़ते हैं, ये हम ड्यू टू रिस्पेक्ट करते हैं, लेकिन एनिमल्स ऐसा नहीं करते, ऐसा ह्यूमन बींग्स करते हैं। Not one is respectable और unhappy over the whole earth. आगे पॉइंट कहते हैं कि अगर आप एनिमल्स को देख लो तो एनिमल में कोई भी ऐसा नहीं है जो एक दूसरे को रिस्पेक्ट देता हो और ना ही कोई ऐसा है जो अनहैप्पी हो, सभी लोग खुश हैं। एनिमल्स एक्चुअल में इक्वल हैं, वो एक दूसरे को कोई रिस्पेक्ट नहीं देते, वो सब लोग एक ही लेवल पर हैं। यही बात पोइट को बहुत ज़्यादा एनिमल्स के बारे में अच्छी लगती है। वहीं अगर हम ह्यूमन बींग्स की बात करें तो वो एक दूसरे को इक्वल समझते ही नहीं है। हमारी सोसाइटी में गरीब अमीर का कॉन्सेप्ट चल रहा है। अगर कोई रिच है तो उसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है, उसका ज़्यादा मान सम्मान किया जाता है, और वहीं कोई गरीब है तो उसे कोई पूछता तक नहीं है। दूसरी बात जो पोइट को एनिमल्स के बारे में पसंद है वो ये है कि एनिमल्स अगर किसी दूसरे एनिमल को खाते हैं तो वो इस चीज़ को हाइड नहीं करते, छुपाने की कोशिश नहीं करते। वहीं अगर हम ह्यूमन बींग्स की बात करें, अगर वो किसी दूसरे पर्सन के प्रति, अ, कोई बैड फीलिंग रखते हैं, जेलिसी करते हैं, तो इस चीज़ को वो अपने अंदर छुपा कर रखेंगे और उसके सामने वो ऐसे बिहेव करेंगे कि वो उसे बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। तो इस तरह की क्वालिटी जो है वो सिर्फ ह्यूमन बींग्स में होती है, एनिमल्स जो है वो ऐसा नहीं करते।
So they show their relations to me and I accept them. They bring me tokens of myself, they evince them plainly in their possession. आगे पोइट कहते हैं कि एनिमल्स मेरे साथ ऐसा रिलेशनशिप बनाते हैं जो कि बैलेंस पर है। हमने पहले पढ़ लिया है कि एनिमल्स में कोई भी ऊपर नीचे नहीं होता, वो सब एक ही लेवल पर होते हैं। तो पोइट यहाँ पर यही बताना चाह रहे हैं कि एनिमल्स और पोइट जो है वो ऐसे रिलेशनशिप में है जो कि इक्वल है, और पोइट क्या कह रहे हैं कि मैं ऐसे रिलेशनशिप को एक्सेप्ट भी करता हूँ। They bring me tokens of myself, they evince them plainly in their possession. Tokens का क्या मतलब है? सिंबल्स और क्वालिटीज। एविंस शो इंडिकेट मतलब कुछ दर्शाना। आगे पोइट कहते हैं कि मुझे एनिमल्स में अब वो वाली क्वालिटीज़ दिखाई दे रही हैं जो पहले ह्यूमन बींग्स में हुआ करती थी। कौन-कौन सी क्वालिटीज़ के बारे में पोइट बात कर रहे हैं? जैसे कि innocence, kindness, joy, sincerity, unselfishness. तो ये क्वालिटीज़ पहले हमें इंसानों में देखने के लिए मिलती थी, लेकिन अब ये धीरे-धीरे उनमें ख़त्म हो चुकी हैं और अब आपको ये क्वालिटीज़ एनिमल्स में देखने के लिए मिलेंगी। कहीं ना कहीं ह्यूमन बींग्स ने इन्हें छोड़ दिया है और एनिमल्स ने इन क्वालिटीज़ को अपना लिया है। I wonder where they get those tokens. Did I pass that way huge times ago and negligently drop them? आगे पॉइंट कहते हैं कि मैं हैरान हूँ और ये सोच रहा हूँ कि ये जो टोकन्स हैं, ये जो क्वालिटीज़ हैं काइंडनेस, जॉय, इनोसेंस की, ये एनिमल्स को कहाँ से मिली? तो पोइट आगे कहते हैं कि कहीं ना कहीं हम इंसानों ने ही टाइम के साथ साथ इन क्वालिटीज़ को छोड़ दिया, नेग्लिजेंटली मतलब अपनी लापरवाही के कारण इन्हें छोड़ दिया और एनिमल्स को पास ऑन कर दिया। चलिए बात कर लेते हैं पोएम में यूज़ किए गए Poetic Devices के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं हम राइमिंग स्कीम के बारे में। पोएम में किसी भी राइमिंग स्कीम को फॉलो नहीं किया गया है। ये पोएम जो है वो फ्री वर्स में लिखी गई है, तो यहाँ पर कोई भी राइमिंग स्कीम हमें देखने के लिए नहीं मिलती। नेक्स्ट जो आपको देखने के लिए मिलेगा वो है एनाफोरा। एनाफोरा क्या होता है? Repetition of a word, phrase और clause at the beginning of two और more clauses और सेंटेंसेस इन अ रो। तो आप देखेंगे लाइन नंबर 1 एंड 3 दोनों की ही स्टार्टिंग जो है वो आई से हुई है, आई थिंक आई स्टैंड, तो यहाँ पर है एनाफोरा। नाउ लाइन नंबर 1 में आपको एसोनेंस देखने के लिए मिलेगा। एसोनेंस क्या होता है? जब सेम वॉवल साउंड जो है वो रिपीटेडली यूज की जाती है वर्ड्स में। जैसे आप देखेंगे आई है, देन थिंक के बाद फिर से आई है, लिव में आए है, विद में आए है, एनिमल्स में आए है, तो यहाँ पे आई जो है वो लगातार यूज किया गया है, तो यहाँ पर एसोनेंस है। सेकंड स्टैंजा की बात करें तो यहाँ पर आपको फिर से एनाफोरा देखने के लिए मिलेगा। आप देखेंगे हर लाइन की स्टार्टिंग जो हुई है वो दे डू नॉट से हुई है, तो जब भी आपकी लाइंस की स्टार्टिंग सेम वर्ड से होती है तो वहाँ पर एनाफोरा होता है। Now you can see the alliteration in line number 3। Alliteration क्या होता है? जब भी सेम कॉन्सोनेंट साउंड रिपीट हो रही हो वो भी वर्ड्स की बिगनिंग में, जैसा कि आप देखेंगे मेक मी, दोनों की स्टार्टिंग एम से हो रही है और एम क्या है? कॉन्सोनेंट है।
नाउ स्टैंजा नंबर 3 में आपको स्टैंजा नंबर 1 एंड 2 की तरह फिर से एनाफोरा देखने के लिए मिलेगा। आप देखेंगे कि तीनों ही लाइंस की जो बिगनिंग है वो नॉट वन से हुई है, तो यहाँ पर एनाफोरा है। स्टैंजा नंबर 4 की बात करें तो यहाँ पर आपको लाइन नंबर 2 में मेटाफर देखने के लिए मिलेगा। सबसे पहले समझ लीजिए मेटाफर होता क्या है। In short a comparison in which one thing is said to be another, जब एक चीज़ को दूसरी चीज़ बताया जा रहा हो। तो पोएम में टोकन्स का क्या मतलब बताया गया है? क्वालिटीज़ से। तो यहाँ पर जो आपका मेटाफर है वो है टोकन्स और इसे कंपेयर किया गया है क्वालिटीज़ के साथ, तो इसलिए यहाँ पर मेटाफर है। सेम स्टेंजा में ही आपको एलिट्रेशन देखने के लिए भी मिलेगा। एलिट्रेशन मैं बता चुकी हूँ क्या होता है, जब सेम कॉन्सोनेंट साउंड रिपीट हो रही हो वर्ड्स की बिगनिंग में, जैसे कि आप देखेंगे वंडर वेयर, तो यहाँ पे डब्ल्यू जो है वो एक कॉन्सोनेंट है और वो रिपीट हो रहा है यहाँ पर, तो यहाँ पर एलिट्रेशन है। Now let's see the important questions from this poem. Question number 1 is, notice the use of the word turn in the first line. I think I could turn and live with animals. What is the poet turning from? यहाँ फर्स्ट लाइन में जो टर्न वर्ड यूज किया गया है आपको इसका मतलब समझने की कोशिश करनी है। I think I could turn and live with animals. Poet कह रहे हैं कि मुझे लगता है कि मैं एनिमल्स की तरफ मुड़ सकता हूँ और उनके साथ रह सकता हूँ। What is the poet turning from? और पोइट जो है वो किन की तरफ से मुड़ना चाह रहे हैं? Answer is, the poet is turning away from human beings to live with animals because he thinks animals have calm, self-contained and non-complaining nature. यहाँ पर पोइट कह रहे हैं कि वो ह्यूमन बींग्स की तरफ से मुड़कर एनिमल्स की ओर जाना चाहते हैं, मतलब वो ह्यूमन बींग्स को छोड़ के अब एनिमल्स के साथ रहना चाहते हैं। क्यों? इसका रीज़न भी वो बता रहे हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि एनिमल्स बहुत काम होते हैं, शांत होते हैं वो बिल्कुल, एंड सेल्फ कंटेन्ड, आत्मसंतुष्टि की भावना उनके अंदर होती है, and plus non complaining nature, उनका नेचर ऐसा होता है कि वो कभी भी किसी से शिकायत नहीं करते, वो जिस भी कंडीशन में होते हैं उसमें वो आत्मसंतुष्ट होते हैं। और ह्यूमन बींग्स का क्या होता है, वो हमेशा ही कंप्लेन करते रहते हैं कि उनके पास ये नहीं है, उनके पास वो नहीं है। तो इसलिए पोइट को एनिमल्स की ये क्वालिटीज़ बहुत पसंद है कि वो काम है, सेल्फ कंटेन्ड है, उनका नॉन कंप्लेनिंग नेचर है, जिसकी वजह से जो पोइट है वो ह्यूमन बींग्स को छोड़कर एनिमल्स के साथ जाकर रहना चाहते हैं। On the contrary, he feels humans are complicated and false in comparison to animals. अब अगर एनिमल्स के अपोजिट यहाँ पे ह्यूमन बींग्स की बात की जाए तो पोइट यहाँ पे कहना चाहते हैं उन्हें ऐसा लगता है कि ह्यूमंस जो है वो बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होते हैं एंड प्लस वो बहुत ज़्यादा झूठे भी होते हैं अगर उनका कंपैरिजन एनिमल्स से किया जाए। एनिमल्स जो है वो बहुत ही ज़्यादा सच्चे होते हैं। This turning is symbolic of the poet's detachment from human beings and their nature and his appreciation of the animal kind. Poet का ह्यूमन बींग से टर्न होना इस बात का प्रतीक है कि पोइट जो है वो ह्यूमन बींग्स और उनके नेचर से अब अलग होना चाहते हैं, और जहां तक वो एनिमल्स को अप्रिशिएट कर रहे हैं तो वो इस बात का संकेत है कि वो ह्यूमन बींग्स को छोड़कर एनिमल्स की ओर जाना चाहते हैं क्योंकि उन्हें एनिमल्स की क्वालिटीज़ ह्यूमन बींग्स से ज़्यादा अच्छी लगती हैं।
Question number 2 is mention 3 things that humans do and animals don't. यहाँ आपको 3 ऐसी चीज़ें बतानी है जो ह्यूमंस करते हैं लेकिन एनिमल्स नहीं करते। Answer is animals do not cry and complain over their conditions. Animals कभी भी अपनी किसी भी कंडीशन पे, किसी भी परिस्थिति में ना तो रोते हैं और ना ही किसी से शिकायत करते हैं। जिस भी सिचुएशन में वो होते हैं उसे अच्छे से एक्सेप्ट करते हैं। They do not commit sins and therefore do not weep for them. Animals कभी भी ऐसा कोई गलत काम नहीं करते जिसके लिए बाद में उन्हें रोना पड़े या फिर पछताना पड़े। They are also very satisfied creatures and have no desire to possess material things. Animals को सेटिस्फाइड क्रिएचर कहा जा सकता है, क्यों? क्योंकि मटेरियल थिंग्स को पजेस यानी कि प्राप्त करने की उनकी कोई भी इच्छा नहीं होती। मटेरियल थिंग्स के पीछे वो लोग कभी नहीं भागते, इसलिए उन्हें सेटिस्फाइड क्रिएचर यानी कि संतुष्ट प्राणी कहा जा रहा है। Humans on the contrary complain all the time, commit all sorts of sins and are affected with the madness of owning things. Animals के अपोजिट अगर अब हम ह्यूमन बींग्स के बारे में बात करें तो वो लोग हर समय कंप्लेन करते रहते हैं कि उनके पास ऐसा नहीं है, उनके पास वैसा नहीं है। Commit all sorts of sins, और जितने भी गलत काम हो सकते हैं ह्यूमन बींग्स वो हर काम करते हैं। And are affected with the madness of owning things. And material world की जितनी भी चीज़ें होती है ह्यूमन बींग्स हमेशा ही उनकी तरफ अट्रैक्ट रहते हैं और उनको पाने के लिए वो पागलों की तरह भागते रहते हैं। Question number 3 is do humans kneel to other humans who live thousands of years ago? Discuss this in groups. So यहाँ पे पूछा जा रहा है कि क्या ह्यूमन बींग्स दूसरे ह्यूमन बींग्स के सामने घुटने टेकते हैं जो कि हज़ारों साल पहले हुआ करते थे। यहाँ पर सिंपली क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि क्या ह्यूमन बींग्स अपने पूर्वजों के आगे घुटने टेकते हैं, जो हमारे बड़े बुजुर्ग हैं जो कि अब इस दुनिया में नहीं है, क्या हम लोग उनके आगे घुटने टेकते हैं? Answer is yes, humans kneel to other humans who live thousands of years ago. हाँ, जो ह्यूमन बींग्स होते हैं वो दूसरे ह्यूमंस जो कि हज़ारों साल पहले हुआ करते थे, जिन्हें हम मान सकते हैं कि वो उनके पूर्वज हैं, उनके आगे घुटने टेकते हैं। They worship their ancestors and pray by kneeling in front of their portraits. वो लोग क्या करते हैं, अपने एंसेस्टर्स यानी कि जो उनके पूर्वज हैं उनकी फ़ोटोज़ के आगे घुटने टेक कर बैठते हैं और उनकी पूजा करते हैं। They hold religious sermons and ceremonies in their memory. और उनकी याद में वो लोग क्या करते हैं, धार्मिक पूजा पाठ करवाते हैं और धार्मिक समारोह का आयोजन करते हैं। They do so to show respect to the elderly. और ह्यूमन बींग्स ऐसा क्यों करते हैं कि वो उनके आगे घुटने टेकते हैं? क्योंकि वो अपने बड़ों को सम्मान देना चाहते हैं, उनकी रिस्पेक्ट करना चाहते हैं, इसलिए वो उनके आगे घुटने टेकते हैं। Question number 4 is what are the tokens that the poet says he may have dropped long ago and which the animals have kept for him?
वो कौन सी क्वालिटीज़ हैं जो पोइट कहते हैं कि उन्होंने बहुत पहले ही छोड़ दी थी और जो अब एनिमल्स ने अपने पास रखी हैं उनके लिए? Answer is the token that the poet says he might have dropped long ago and which the animals have kept for him is his true nature as a human. So यहाँ अगर उस टोकन, टोकन यहाँ पे रेफर करता है क्वालिटी को, अगर यहाँ पर उस क्वालिटी की बात की जाए जिसे पोइट ने बहुत पहले ही छोड़ दिया था और जिसे अब एनिमल्स ने अपना लिया है और यहाँ संभाल कर पोइट के लिए रखा है, वो है ट्रू नेचर ह्यूमन बींग्स का। मतलब यहाँ पे बोला जा रहा है कि जो इंसानों का अपना नेचर था उसे ह्यूमन बींग्स ने कहीं ना कहीं अब छोड़ दिया है और एनिमल्स ने उसे अपना लिया है। While humans came close to civilization, they gradually moved away from their true nature. Human beings ने क्या किया, जैसे वो धीरे-धीरे टाइम के साथ-साथ सिविलाइजेशन की ओर बढ़े, उन्होंने अपना ट्रू नेचर, जो उनकी अपनी प्रकृति थी, उसे बहुत पीछे छोड़ दिया और वो कहीं दूर आगे निकल गए। The natural instincts that humans had and the innocence with which they lived and helped each other have been left behind somewhere. अब यहाँ बात हो रही है ह्यूमन बींग्स की नेचुरल इंस्टिंक्ट्स की, यानी कि उनके सहज ज्ञान की जो उनके पास हुआ करता था। इसके साथ ही साथ इनोसेंस, जिस सिंप्लिसिटी के साथ वो लोग जिया करते थे और एक दूसरे की मदद किया करते थे, तो इन सब चीज़ों को उन्होंने कहीं पीछे छोड़ दिया और वो लोग आगे बढ़ गए। As they got near civilization, they chose to leave behind the virtues of kindness, sincerity, unselfishness, joy, satisfaction, respectability and sharing. जैसे जैसे इंसान सभ्यता की ओर बढ़ा तो उसने क्या चुना? उसने चुना कि वो अपने अंदर के गुणों जैसे कि, अ, काइंडनेस है, दया की भावना, सिंसियरिटी, अनसेल्फिशनेस यानी कि निस्वार्थ की भावना, जॉय, सेटिस्फेक्शन यानी कि आत्मसंतुष्टि की भावना, दूसरों को रिस्पेक्ट देना या फिर शेयरिंग करना, इन सब गुणों को वो छोड़ देगा, ऐसा ह्यूमन बींग्स ने चुना। Animals have carried forward the real instincts and characteristics which the poet looks at and tries to remember where he had negligently lost his true nature. Animals ने यहाँ पर रियल इंस्टिंक्ट्स यानी कि जो रियल प्रवृत्ति होती है और जो करेक्टरिस्टिक्स है यानी विशेषता है उन्हें आगे बढ़ाया है और उन्हें देखकर पोइट सोचते हैं और याद करने की कोशिश करते हैं कि उन्होंने अपने ट्रू नेचर को यानी जो उनकी वास्तविक प्रकृति थी उसे नेग्लिजेंटली यानी अपनी लापरवाही के कारण कहाँ खो दिया था।
So this is all for this poem. Thank you for watching this video. I hope video आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा. And if you have any query related to this video or any other topic, then please let us know through the comment section and we will definitely get back to you as soon as possible. तो मैं मिलती हूँ आप लोगों से जल्द ही नेक्स्ट वीडियो के साथ. Till then, bye bye and take care.